Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे थर्ड स्टैंडर्ड का EVS lesson number 23 growing up and growing old, इस लेसन का सेकंड पार्ट। तो स्टूडेंट, लेसन का फर्स्ट पार्ट मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल पे आपको प्लेलिस्ट मिलेगा, वहाँ पे EVS के सारे लेसन्स की वीडियो आपको वहाँ पे मिल जाएगी। तो से, जो फर्स्ट पार्ट है उसको भी ज़रूर देखिए और जो लेसन का रिमेनिंग पार्ट है उसे हम देखेंगे इस वीडियो में। तो देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे आपको दिया है डू you know में, A baby is given vaccines to prevent the diseases it may contract later. तो देखिए, आपको भी पता होगा कि जो छोटे बेबीज़ होते हैं उनको हर महीने या फिर कुछ दिनों के गैप्स में वैक्सीन्स दिए जाते हैं अलग-अलग डिसीजेस के लिए। तो ये जो वैक्सीन्स हमें दिए जाते हैं ये प्रिवेंट करते हैं हमें डिसीजेस से। तो इसीलिए हर एक बेबी के लिए क्या किया जाता है, वैक्सीन्स जो होते हैं वो दिए जाते हैं। Certain vaccines have to be given at a certain stages of growth. जैसे कि कुछ महीनों में ही दिया जाता है कि अगर एक महीने का बच्चा है तो उसे आज अगर वैक्सीन देते हैं तो सेकेंड मंथ में या फिर थर्ड मंथ में दूसरा वैक्सीन दिया जाता है। तो ऐसे कुछ गैप के बाद उन्हें क्या किया जाता है, सर्टन वैक्सीन्स दिए जाते हैं। It is important to give every child the proper vaccination. और इसीलिए ये ज़रूरी होता है कि हर एक बच्चे के लिए प्रॉपर वैक्सीनेशन देना ही चाहिए, क्योंकि ये हमें डिसीजेस से प्रिवेंट करता है। यहाँ पे आपको कैन यू टेल में दिया है, these are three pictures of the same mango tree, which is the oldest picture. तो देखिए स्टूडेंट, आपको यहाँ पे जो पिक्चर दिया है एक ही मैंगो ट्री है, सेम मैंगो ट्री है, लेकिन उसके अलग-अलग पिक्चर आपको दिए है। और यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है, which is the oldest picture. Oldest picture means पुराना पिक्चर, सबसे पहले पिक्चर कौन सा होगा इसमें से, तो ये वाला होगा। ओल्डेस्ट पिक्चर क्यों यहाँ पे हम लोग बोल रहे हैं, क्योंकि इसकी जो ग्रोथ है, ये जो प्लांट है ये छोटा दिख रहा है हमें, इसकी हाइट देखिए छोटा वाला है। तो छोटा प्लांट कब रहेगा, जब हमने स्टार्टिंग में इसे देखा होगा, तो ये ओल्डेस्ट पिक्चर आएगा जहाँ पे प्लांट की ग्रोथ नहीं हुई है, छोटा सा प्लांट हमें दिख रहा है, तो ये आएगा oldest picture. Which picture is the most recent. अगर ये ओल्ड पिक्चर है तो अभी रिसेंटली अगर हम देखेंगे तो वो बड़ा ट्री हमें दिखेगा। तो कैसे देखिए, ये वाला जो ट्री है हमें काफ़ी बड़ा दिख रहा है, उसकी ब्रांचेस, उसके लीव्स, उसका ट्रंक, ये सब सब चीज़ें ग्रो हो चुकी है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये क्या है, मोस्ट रिसेंट पिक्चर है। And which picture is the one of the time in between. और इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में जो टाइमिंग रहेगा उसमें वो ट्री किस तरीके से हमें दिख सकता है, तो इस तरीके से कि ग्रो तो हो चुका है लेकिन पूरी तरीके से ग्रो नहीं हुआ है। अगर तीनों पिक्चर आप कंपेयर करोगे, देखोगे तो आपको ये बात इजीली समझ में आएगी कि स्टार्टिंग में जब हमने प्लांट लगाया तो वो इस तरीके का दिखेगा, उसके बाद ग्रोथ होने के बाद उसकी हाइट बढ़ेगी, उसकी जो ब्रांचेस है धीरे धीरे करके बढ़ने लगेगी, तो ये इस तरीके से दिखेगा। तो ये आएगा फर्स्ट पिक्चर, ये सेकेंड और लास्ट में ये थर्ड। कि रिसेंटली अगर आज हम देखेंगे तो मैंगो ट्री पूरी तरीके से ग्रो हो चुका है। And how did you guess, ये सारी चीज़ें हमने किस तरीके से गेस की है, क्योंकि यहाँ पे हमें दिख रहा है कि ट्री की हाइट बढ़ चुकी है, उसकी ब्रांचेस बढ़ चुकी है, उसका जो साइज़ है ट्री का ये भी बढ़ चुका है। तो जैसे जैसे हम लोग ग्रो होते हैं उसी तरीके से प्लांट भी ग्रो होते हैं, तो उनके जो फिजिकल स्ट्रक्चर होते हैं इनमें भी हमें चेंज दिखाई देता है। जैसे कि प्लांट का स्टेम छोटा पहले दिख रहा है आपको यहाँ पे, लेकिन अगर बाद में आप देखोगे तो यहाँ पे हमें बड़ा साइज़ दिख रहा है ये। तो यही जो डिफरेंसेस यहाँ पे दिख रहे हैं उसी के बेसिस पे हम लोग बोल सकते हैं कि कौन सा ओल्डेस्ट पिक्चर है या फिर कौन सा रिसेंट पिक्चर है उसके ग्रोथ के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है ग्रोथ ऑफ प्लांट्स। तो प्लांट्स की ग्रोथ किस तरीके से होती है? Just as a people change over a period of time so do plants. जिस तरीके से हम लोग बड़े होते हैं, हमारी ग्रोथ होती है, उसी तरीके से प्लांट्स भी ग्रो होते हैं। तो किस तरीके से ये हम देखेंगे, when a seed sprouts और germinates a new plant is produce. तो देखिए साइड में आपको पिक्चर दिख रहा है इस तरीके से। तो अगर हम सीड्स इस तरीके से लगाते हैं ज़मीन के अंदर, सॉइल के अंदर, तो ये क्या होती है, स्प्राउट्स और जर्मिनेट होती है। यहाँ पे दिख रहा है ये स्प्राउट्स बाहर निकलते हुए आपको दिख रहा है सीड्स के बाहर। तो ये क्या हो रहा है, यहाँ पे स्प्राउट निकल रहा है उसका या फिर जर्मिनेट हो रहा है और उसके बाद न्यू प्लांट प्रोड्यूस होता है। Root in the soil, for the sprout to grow it must take root in the soil. तो इस स्प्राउट को ग्रो होने के लिए सबसे पहले किसकी ज़रूरी होती है हमें, सॉइल की। तो ये जो स्प्राउट है ये यहाँ पे ज़मीन में पहले क्या होगा, ग्रो होगा, उसकी जो रूट्स है ये ग्रो हो गए और उसके बाद आता है बाहर निकल के एक plant. Only then does the seedling that grows from the sprout flourish. और उसके बाद जो यहाँ पे दिख रहा है हमें, जो स्प्राउट नीचे ग्रो हो रहा है ज़मीन के नीचे और ऊपर जो है ये फिर स्प्राउट क्या होता है, ग्रो होने लगता है। The seedling absorbs water and some nutritious substance from the soil. तो फिर ये जो सीडलिंग होते हैं ये क्या करते हैं, ज़मीन के अंदर जो पानी प्रेजेंट होता है, जो न्यूट्रिशियस सब्सटेंसेस प्लांट के लिए ज़रूरी है, ये कहाँ से लेते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, सॉइल से। The leaves begin to make food. और उसके बाद देखिए हमें दिख रहा है कि सॉइल के ऊपर के पार्ट अगर आप देखोगे तो यहाँ पे उसके प्लांट्स के लीव्स भी आ चुके हैं। तो लीव्स क्या करते हैं, फिर फूड बनाना स्टार्ट करते हैं, मेक उनका फूड बनाते हैं। The plant begins to grow. और इसके बाद फिर धीरे धीरे करके प्लांट क्या होता है, ग्रो होता है। It gives out new leaves. और उसके बाद क्या होता है, अगेन न्यू लीव्स आना शुरू हो जाता है। It also begins to grow taller. और ये धीरे धीरे करके फिर क्या होता है, टॉल हो जाता है, बढ़ता है। यहाँ पे देखिए आपको एक टर्म दिया है, अ न्यू टर्म, जर्मिनेशन। जर्मिनेशन का मीनिंग होता है the sprouting of seeds is also known as germination. जैसे कि हमने यहाँ पे देखा कि सीड में स्प्राउट्स निकल रहे हैं, उसी प्रोसेस को जर्मिनेशन भी कहा जाता है।
At the proper stage of its growth the plant begins to flower. तो एक प्रॉपर ऐसी ग्रोथ आ जाती है कि जिसमें प्लांट्स के फ्लावर ग्रो होने लगते हैं। Fruits develop from the flowers, और फ्लावर से ही फिर क्या होते हैं, फ्रूट्स डेवलप होने लगते हैं। These fruits have a seeds, और फ्रूट्स में क्या होते हैं, सीड्स होते हैं। And from those seeds new plants grow. तो इस तरीके से क्या होता है, देखिए एक सीड से बनता है एक प्लांट, प्लांट के फिर लीव्स आते हैं, फ्लावर्स आते हैं, फ्रूट्स आते हैं, और उस फ्रूट्स के जो सीड्स होते हैं उनके द्वारा हम फिर से एक नया प्लांट ग्रो कर सकते हैं। तो देखिए पिक्चर में आपको दिख रहा है एक छोटा सा प्लांट्स होता है, ये प्लांट जो है ग्रो होने के बाद इस तरीके से एक ट्री बन जाता है। नेक्स्ट पेज पे देखेंगे, a tree must withstand the sun, wind and rain all the time. Sometime it is attacked by pest. तो देखिए स्टूडेंट, जो ट्रीज़ होते हैं इनके कारण हमें शेडो मिलती है, हमें अच्छी ठंडी हवा भी मिलती है अगर हम ट्री के नीचे बैठते हैं। तो इन्हें कई सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि सन रेज है या फिर हवा आती है, तूफान आता है, बारिश आती है, तो इसमें ये खड़े रहते हैं। Sometimes it is attacked by pest. तो कई बार क्या होता है, जब प्लांट्स, जो ट्री बड़े हो जाते हैं उनमें पेस्ट भी लग जाते हैं, कीड़े लग जाते हैं, वो ख़राब हो जाता है। This makes the tree weaker, और ये जो पेस्ट लगने के कारण फिर ट्री क्या होता है, वीक बन जाता है, ख़राब हो जाता है। At last the tree trunk breaks, और जो ट्री के ट्रंक्स होते हैं ये इस तरीके से ब्रेक हो जाते हैं। देखिए यहाँ पे आपको काला नज़र आ रहा है, ये मतलब क्या हो रहा है, यहाँ पे पेस्ट लगने के कारण ट्री खराब हो जाता है। तो ये जो पूरा ट्रंक आपको दिख रहा है ट्री का, ये खराब हो जाता है। And the tree falls down, तो ट्रंक ही खराब हो जाएगी तो क्या होगा, ये ट्री तो क्या हो जाएगा, फॉल हो जाएगा, गिर जाएगा नीचे। ऑल प्लांट्स डाई, और इसके कारण फिर इसी तरीके से प्लांट क्या होते हैं, डाई हो जाते हैं, मर जाते हैं। However the causes are different, इसके कॉजेस कई भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी होते हैं। जैसे कि अगर कोई बिल्डिंग बनानी होती है तो लोग क्या करते हैं, सीधा ट्रीज़ को काट देते हैं, तो यहाँ पे ट्री मर जाएगा। तो उसी तरीके से पेस्ट लगने के कारण भी क्या होता है, ट्री ख़राब हो जाता है, या फिर बारिश, तेज़ बारिश हो रही है, तूफान आया है, तो उसमें भी जो ट्रीज़ होते हैं उखड़ के निकल जा आते हैं, उनके रूट्स निकल आते हैं। तो क-, ये कई सारे रीजंस हैं जिनके कारण जो प्लांट्स होते हैं या फिर ट्रीज़ होते हैं ये ख़राब हो जाते हैं या फिर डाई हो जाते हैं। नेक्स्ट है what we have learn. तो इस लेसन से हमने क्या सीखा, there are certain stages of the growth and progress of a baby. जैसे हमने देखा कि छोटा बेबी पहले क्राउलिंग करना सीखता है, उसके बाद खड़े होना सीखता है, फिर चलना सीखता है। तो ये सारी ग्रोथ हमने यहाँ पे देखी है। A person continues to grow till the age of 18। तो 18 ईयर्स के होने तक ही हमारी जो हाइट है वो बढ़ती है। After 40 years of age a person approaches old age. और 40 ईयर्स के बाद धीरे धीरे क्या, क्या होता है, हमारी एज, अ, मतलब हम लोग ओल्ड होने लगते हैं।
Changes take place in a plants with time just as they do in people. तो प्लांट्स में भी इस तरीके की ग्रोथ दिखाई देते हैं, चेंजेस दिखाई देते हैं, जैसे कि हम लोगों में दिखाई देते हैं। Starting from germination in the soil there are definite stages of the growth of plants. तो जैसे कि हमने अभी देखा था कि किस तरीके से सीड से स्प्राउट्स निकलते हैं, जर्मिनेशन होता है, उसके बाद उसके रूट्स, अ, सॉइल में क्या करते हैं, वाटर और जो न्यूट्रिशियस सब्सटेंसेस होते हैं उसको एब्जॉर्ब करते हैं और फिर उनके लीव्स आते हैं और वो जो प्लांट है वो ग्रो होता है और ट्रीज़ में बदल जाता है। तो इस तरीके से जो ग्रोथ होती है उनके जो स्टेजेस है उनको हमने देखा। Plant also grow in height and strength, तो उनकी हाइट भी बढ़ती है और उनकी स्ट्रेंथ भी बढ़ती है। एनिमल्स और plants all come to an end eventually. तो एनिमल्स हो या प्लांट्स हो, इनका कभी ना कभी तो एंड होता ही है। ऑलवेज रिमेंबर, आपको याद क्या रखना है, a proper diet and regular exercise are necessary for keeping good health. अगर आपको अच्छी हेल्थ चाहिए, आपको हेल्दी बनना है, तो प्रॉपर डाइट लेना ज़रूरी होता है। तो कुछ कई सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो घर पे बने हुए वेजिटेबल्स, अ, भाजी चपाती जो भी मम्मी देती है वो नहीं खाते हैं, तो हमें खाना चाहिए। जो प्रॉपर डाइट है वो हमें लेना चाहिए, रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए, तभी हमारी जो हेल्थ है ये अच्छी रह पाएगी और हम लोग हेल्दी रह पाएंगे। तो देखिए स्टूडेंट, काफ़ी अच्छा लेसन था ये और I hope आपको ये लेसन पूरा अच्छे से समझ में भी आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, आपके जो भी थर्ड स्टैंडर्ड के फ्रेंड्स हो गए उनको भी शेयर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए ताकि जो बाकी के लेसन है उनके वीडियो भी आपको जल्दी ही मिल जाएंगे।